नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal krishna। आज के इस वीडियो में हम लोग एक आवेदन पत्र अर्थात एप्लीकेशन लिखने के लिए समझेंगे। बिहार के सरकारी विद्यालय में प्रत्येक शिक्षक को 16 आकस्मिक अवकाश यानी कि 16 सीएल देय है। प्रधानाध्यापक या तो फिर प्रभारी प्रधानाध्यापक, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी बीओ यानी कि ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर से, तो वहीं पे स्कूल के सहायक शिक्षक यानी कि जो assistant teacher हैं वह विद्यालय के प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक से अवकाश प्राप्त करते हैं। इस वीडियो में सहायक शिक्षक प्रधानाध्यापक के नाम छुट्टी के लिए आवेदन पत्र कैसे लिखेंगे इसको जानने का प्रयास करेंगे। इसके पहले आपसे विनती है, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब और वीडियो लाइक ज़रूर करेंगे। तो प्रारंभ आप इस प्रकार से करेंगे सेवा में, उसके बाद यहाँ पे कोमा देना है, श्रीमान प्रधानाध्यापक प्रभारी प्रधानाध्यापक महोदय। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे कि यदि आपके विद्यालय में प्रधानाध्यापक यानी फुल्ली एचएम है तो आप प्रधानाध्यापक लिखेंगे, या तो फिर प्रभारी प्रधानाध्यापक हैं तो प्रधानाध्यापक को हटा देंगे, यानी कि इस प्रकार से लिखना है श्रीमान प्रभारी प्रधानाध्यापक महोदय, और प्रधानाध्यापक हैं तो श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, प्रभारी प्रधानाध्यापक को हटा देंगे। जिस विद्यालय से हैं आप उस विद्यालय का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे एक काल्पनिक है, नवसृजित प्राथमिक विद्यालय धौरी। विषय स्पष्ट यहाँ पे लिखेंगे आकस्मिक अवकाश के संबंध में। उसके बाद फिर यहाँ से प्रारंभ करेंगे, महाशय उपरोक्त विषयांक सादर सूचित करना है कि मैं दिनांक जिस तिथि से जिस तिथि तक आपको छुट्टी लेनी है, तो सपोज कीजिए कि यहाँ पे दो दिनों की छुट्टी ली जा रही है, तो उस तिथि को यानी जिस तिथि को आपको छुट्टी लेनी है, मान लीजिए कि कल के डेट में हमें छुट्टी लेनी है, ग्यारह नौ दो हज़ार तेईस से दो दिन छुट्टी लेंगे तो बारह नौ दो हज़ार तेईस तक व्यक्तिगत कार्य से विद्यालय से बाहर रहूँगा। सेम उसी तरह से बात करें कि यदि महिला शिक्षिका हो तो उसके लिए रहूँगी लिखिएगा, उसके बाद पुरुष शिक्षक हो तो रहूँगा रहेगा। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के अनुसार से वाक्य को सेटल सेटल करना है, सेटिंग करना है। उसके बाद लिखेंगे परिणाम स्वरूप मैं विद्यालय का पठन पाठन तथा अन्य कार्यों में उपस्थित नहीं हो पाऊंगा। उसी प्रकार यहाँ भी सेट कर लेंगे, पाऊंगा या फिर पाऊंगी। अतः श्रीमान से नम्र निवेदन है अतः श्रीमान से नम्र निवेदन है कि मुझे मात्र दो दिन की छुट्टी लिए हैं, तो दो दिन यहाँ पे तिथि लिखा हुआ है। यदि आप तीन दिन का लेंगे तो जहाँ शुरू से प्रारंभ करके अंत में जिस तिथि तक लेनी है तीन दिन पूरा करेंगे और यहाँ पे आप बदलेंगे। अतः श्रीमान से नम्र निवेदन है कि मुझे मात्र तीन दिनों का अवकाश देने की कृपा करेंगे। यहाँ पे दो दिन लिखे हैं तो दो दिनों का अवकाश देने की कृपा करेंगे। इस कृत्य के लिए यानी कि इस कार्य के लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा। यदि महिला शिक्षिका है तो रहूँगी। उसके बाद अंत में इस स्थान पे विश्वास भाजन लिखेंगे। उसके बाद शिक्षक अपना नाम लिखेंगे। तो चलिए यहाँ पे कुछ लिख देते हैं, विकास कुमार सिंह। उसके बाद पद में लिख देना है सहायक शिक्षक, फिर विद्यालय तो लिखेंगे विद्यालय वही नवसृजित प्राथमिक विद्यालय धौरी लिखे हैं, तो एन पी एस धौरी यानी कि न्यू प्राइमरी स्कूल धौरी, नवसृजित प्राथमिक विद्यालय धौरी। और आप ग्यारह तारीख को छुट्टी लेना चाहते हो तो उस स्थिति में आपको नौ के ही तिथि में नौ नौ दो हज़ार तेईस की तिथि यहाँ पे देनी है, क्योंकि दस को शनि रविवार हो जाता है, नौ को शनिवार है, इस वजह से आपको शनिवार को ही छुट्टी लेनी पड़ेगी सोमवार के लिए, यानी कि ग्यारह तारीख और बारह तारीख के लिए। और यहाँ पे जो प्रधान शिक्षक हैं यहाँ पे स्वीकृत स्वीकृति करेंगे, स्वीकृत, और उसके बाद वो अपना सिग्नेचर कर देंगे और यहाँ उसी दिन की तिथि भी डालेंगे। तो खैर यह जो काम है यह प्रधानाध्यापक या तो फिर प्रभारी प्रधानाध्यापक का है, सिर्फ आपका उतना ही काम है जितना मैंने यहाँ तक अंत तक देखा। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से हम लोग इस बात को समझे कि यदि सहायक शिक्षक हों और वह अपना आकस्मिक अवकाश, अपनी छुट्टी का उपभोग करना चाहते हों तो प्रधानाध्यापक के नाम से छुट्टी के लिए आवेदन पत्र कैसे लिखेंगे, इसको हम लोग सीखें। बस आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी लेकर उपस्थित थे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।